नमस्कार दोस्तों, ग्लोबल कॉलेज थावला के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर मैं RAJENDRA KHICHAR आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। Reasoning की क्लास लेकर मैं आपके सामने उपस्थित हूं और Reasoning में अपन ने पिछले वीडियो में टॉपिक पढ़ा था श्रृंखला या श्रेणी। मैंने कहा था श्रृंखला या श्रेणी तीन प्रकार की आती है, संख्या श्रेणी, अक्षर श्रेणी और वर्ण श्रेणी। उनमें से अपन ने टॉपिक पहला लिया था संख्या श्रेणी। और संख्या श्रेणी कई प्रकार की होती है, जो जोड़ पे आधारित, घटाव पे आधारित, गुणा एवं भाग पे आधारित और मिश्रित, जटिल, एकांतर, कई प्रकार की मिश्रित श्रेणियां होती है। उनमें से अपना पहला हो गया था जोड़ और घटाव पर आधारित, दूसरा हो गया था अपना, अ, गुणा और भाग पर आधारित। आज अपन स्टार्ट करेंगे नई मिश्रित श्रेणी। तो आज की क्लास शुरू करते हैं। देखो मिश्रित श्रेणी आज अपना टॉपिक रहेगा। और मिश्रित श्रेणी क्या होती है भाई? मिश्रित श्रेणी यानी गुणा और भाग के साथ जोड़ और बाकी आए, ठीक है, जोड़ और घटाव आए, गुणा और भाग के साथ जोड़ और घटाव आनी चाहिए तो वो मिश्रित श्रेणी हो जाती है। या मान लो, अ, जैसे घन और वर्ग के साथ भी प्लस माइनस आ सकता है, घन और वर्ग के साथ में भी प्लस और माइनस का चिन्ह आ सकता है, यानी जोड़ घटाव आ सकता है, तो वो भी मिश्रित ही होगी। तो उदाहरण करेंगे, तो एग्जाम्पल शुरू करते हैं। देखो मिश्रित श्रेणी अपन पढ़ रहे हैं और मिश्रित श्रेणी में एग्जाम्पल देखो, पहला चार से छह हो रहा है, छह से दस हो रहा है, दस से अठारह हो रहा है, अठारह से खालिस्तान, फिर छियासठ हो रहा है। तो अपने को पहले तो सवाल को देखते हैं, जैसे ये चार से छह, छह से दस, दस से अठारह, फिर खालिस्तान, फिर हो रहा है आपके छियासठ। तो पहले तो सवाल को देखते ही अपने को थोड़ी पता लगेगा कि भाई ये मिश्रित है कि कौन सी है। तो पहले तो अपन अंतर करते हैं यहाँ से, तो अंतर कितना होता है देखो, दो हो रहा है यानी दो जुड़ रहा है, फिर यहाँ चार जुड़ रहा है, फिर यहाँ आठ जुड़ रहा है, आठ जुड़ रहा है। तो अगला फिर क्या जुड़ना चाहिए भाई, बारह जुड़ना चाहिए, ठीक है। बारह जुड़ के यहाँ आ जाएगा आपका तीस, और अगला फिर क्या जुड़ना चाहिए, क्योंकि दो चार आठ देखो दुगुना हो रहा है तो यहाँ सोलह जुड़ना चाहिए, सॉरी यहाँ क्या जुड़ना चाहिए सोलह। तो अट्ठारह और सोलह आपका हो जाएगा बत्तीस और दो चौंतीस, फिर सोलह के बाद क्या जुड़ना चाहिए, बत्तीस जुड़ना चाहिए। तो बत्तीस जुड़ेगा तो छत्तीस और तीस छियासठ, बिल्कुल राइट हो रहा है, है ना। तो एक श्रेणी में दो से अधिक नियम लग सकते हैं, एक ही से अधिक नियम लग सकता है, लेकिन आपका उत्तर राइट आना चाहिए। देखो यहाँ चौंतीस ऑप्शन में मिल रहा है क्या, तो ऑप्शन में मिल रहा है। दूसरा नियम देखते हैं इसमें कौन सा लग रहा है, तो दूसरा नियम देखो इसमें ये भी लग रहा है, इंटू एक किया मैंने और प्लस कर दिया दो, ठीक है। फिर किया इंटू दो माइनस दो कर दिया, इंटू दो माइनस दो कर दिया, यानी प्लस दो माइनस दो हो रहा है, इंटू दो से गुणा हो रहा है, और यहाँ देखो दो से गुणा किया बीस, और यहाँ भी माइनस दो हो रहा है, तो यहाँ भी आप माइनस दो ही रखो क्योंकि दो से ही गुणा हो रहा है। तो यहाँ देखो यहाँ कर देंगे अपन इंटू दो, यानी चार दूनी आठ माइनस दो, चार दूनी आठ माइनस दो, ठीक है, आठ माइनस दो हो रहा है, छह हो रहा है, फिर इंटू दो, छह को दो से गुणा किया बारह, बारह माइनस दो दस, इंटू दो किया दस से दो, दो से गुणा करेंगे तो बीस, बीस माइनस दो किया तो अठारह आ गया। फिर अठारह को दो से गुणा किया और माइनस दो किया तो अठारह दो छत्तीस, छत्तीस माइनस दो करेंगे तो चौंतीस आ जाएगा, और चौंतीस को दो से गुणा किया तो आ जाएगा आपका अड़सठ, अड़सठ में से दो घटेगा तो क्या आ जाएगा छियासठ। तो इसका मतलब दोनों ही तरीके राइट है, लेकिन उत्तर आपका क्या आ जाएगा चौंतीस आ जाएगा। तो एक से अधिक तरीके लग सकते हैं, ये ध्यान रखना है। तो यहाँ ये तरीका भी बिल्कुल राइट है, चार दो चार आठ सोलह बत्तीस दुगुना होता हुआ जा रहा है संख्याएं, ठीक है, तो आपका उत्तर हो जाएगा चौंतीस। तो इस प्रकार की जो श्रेणियां होती है वो मिश्रित श्रेणियां कहलाती है, ये मिश्रित श्रेणी है। अगला सवाल लेते हैं, अगला एग्जाम्पल देखो, छह से बीस हो रहा है, बीस से अड़तालीस हो रहा है, अड़तालीस से एक सौ चार हो रहा है, फिर खाली स्थान दिया हुआ है। तो पहले तो अपना काम रहता है अंतर करने का, तो अंतर करेंगे तो यहाँ देखो जुड़ रहा है कितना चौदह, फिर यहाँ अट्ठाईस जुड़ रहा है, फिर अड़तालीस घटा दो भाई तो बावन तो एक बच गया, और चार बावन और चार छप्पन हो गया। तो यहाँ देखो चौदह अट्ठाईस, चौदह का दुगुना अट्ठाईस, अट्ठाईस का दुगुना छप्पन, छप्पन का दुगुना कितना हो जाएगा एक सौ बारह। तो एक सौ बारह अगर मैं इसमें जोड़ दूं तो एक सौ बारह जब जोड़ेगा तो हो जाएगा दो सौ सोलह। तो ये रहा देखो ऑप्शन। दूसरा तरीका, दूसरा देखो छह बीस अड़तालीस, एक से अधिक तरीके संभव है, अड़तालीस एक सौ चार और खाली स्थान। अब दूसरे तरीके से करते हैं तो दूसरे तरीके में देखो यहां अगर मैं करूं इंटू दो प्लस आठ, इंटू दो प्लस आठ हो सकता है, या फिर इंटू तीन, सॉरी छह चौक चौबीस होता है ना, इंटू तीन प्लस दो कर सकते हैं, या इंटू चार माइनस चार कर सकते हैं। तो पहले अपने यहाँ इंटू दो प्लस आठ करते हैं, देखिए तो छह दूनी बारह, बारह प्लस आठ कितना हो जाएगा बीस। क्योंकि मैंने यहाँ इंटू दो प्लस आठ ही क्यों किया, क्योंकि आपको यहाँ अड़तालीस दिख रहा है आगे, अड़तालीस देखो पचास के लगभग है, तो अगर इंटू तीन करता तो साठ होता है यहाँ, ठीक है। तो साठ में से फिर आठ या दो तीन चार घटाएंगे तो कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा ज्यादा, अड़तालीस के लगभग थोड़ी आएगी, नहीं आएगी, तो इसलिए वो तो पचास पचपन छप्पन के आसपास ही रह जाएगी। तो यहाँ तो अड़तालीस हो रहा है, इसलिए मैंने आठ किया। तो यहाँ देखो वापस इंटू दो करेंगे तो बीस दूनी चालीस, चालीस प्लस आठ कितना हो जाएगा अड़तालीस हो जाएगा। फिर अड़तालीस दूनी छियानवे छियानवे प्लस आठ करेंगे तो आपका हो जाएगा एक सौ चार। तो ये देखो यहाँ इंटू दो प्लस आठ का नियम लग रहा है तो आगे भी इंटू दो प्लस आठ करेंगे। इंटू दो प्लस आठ करेंगे तो आपका हो जाएगा एक सौ चार इंटू दो, कितना हो जाएगा? दो सौ आठ, दो सौ आठ और आठ कितना हो जाएगा? दो सौ सोलह हो जाएगा, तो आपका उत्तर हो जाएगा दो सौ सोलह, दो सौ सोलह। तो इस प्रकार एक से अधिक नियम लग सकते हैं, लेकिन आपका उत्तर सेम आना चाहिए। देखो 216 ही उत्तर आ रहा है, ऐसा नहीं इससे कोई अलग आ रहा है, इससे अलग आ रहा है। तो यह है मिश्रित श्रेणी का रूप, ये मिश्रित श्रेणी का रूप इंटू दो हो रहा है। देखो आगे तो श्रेणी में श्रेणी चलती है तो वो मिश्रित श्रेणी कहलाती है। अगला देखिए, अगला लेते हैं 19 से 34 हो रहा है, 34 से 60 हो रहा है, 60 से 108 और 108 से 200। तो पहले तो ऐसे ही देख लेते हैं, 19 से 34, 19 से 34 तो आपका ये हो जाएगा 11 और फिर हो जाएगा आपका चार, ग्यारह और चार कितना हो गया, पंद्रह जुड़ गया भाई, पंद्रह जुड़ गया। फिर देखो यहाँ कितना जुड़ा, चौंतीस से साठ हो रहा है, चौंतीस से साठ हो रहा है तो कितना जुड़ रहा है, छब्बीस जुड़ रहा है भाई। फिर यहाँ साठ से एक सौ आठ हो रहा है तो अड़तालीस जुड़ रहा है, ठीक है, सही कर रहा हूं ना मैं। यहाँ से उन्नीस से चौंतीस हो रहा है, उन्नीस से क्या हो रहा है, चौंतीस, तो पंद्रह जुड़ रहा है, सही है। फिर चौंतीस से साठ हो रहा है तो छब्बीस जुड़ रहा है, फिर अड़तालीस जुड़ रहा है, फिर आपके यहाँ कितना जुड़ रहा है, यहाँ जुड़ रहा है आपके बारानवे, तो यहाँ पंद्रह, छब्बीस, अड़तालीस, बारानवे, अड़तालीस बारानवे तो देखते हैं कि ये तो कुछ बनता है इसमें तो, लेकिन पंद्रह छब्बीस में तो कुछ नहीं बन रहा है। यहाँ देखो ग्यारह जुड़ रहा है, श्रेणी में श्रेणी हो सकती है, यहाँ ग्यारह जुड़ रहा है, यहाँ कितना जुड़ रहा है भाई, अगर इसका अंतर करें तो छब्बीस और छियालीस का हो गया बीस और दो बाईस, बीस और दो बाईस। फिर अड़तालीस और बारानवे का करें तो आपका हो जाएगा यहाँ बयालीस दो चौवालीस। तो देखो श्रेणी में श्रेणी बन रही है, श्रेणी में क्या हो रही है, श्रेणी पंद्रह से छब्बीस हुआ, छब्बीस से अड़तालीस, अड़तालीस से बारानवे, यानी ग्यारह जुड़ रहा है पंद्रह से छब्बीस लाने के लिए, फिर छब्बीस इसमें जोड़ दिया, फिर छब्बीस से अड़तालीस लाने के लिए क्या जुड़ रहा है, बाईस जुड़ रहा है, फिर चौवालीस जुड़ रहा है। तो अगला पद क्या जोड़ा जाए तो वो निकालने के लिए चौवालीस का दुगुना कर देंगे, अट्ठासी जोड़ेंगे इसमें। तो अट्ठासी पहले तो मैं बारानवे में जोड़ूंगा, तो नब्बे और नब्बे कितना हो गया, एक सौ अस्सी जोड़ेंगे। यहाँ क्या जोड़ेंगे, एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी दो सौ में जोड़ेंगे तो आपका उत्तर आ जाएगा तीन सौ अस्सी। देखो ये रहा तीन सौ अस्सी। तो ये मिश्रित श्रेणी का रूप ही है, क्योंकि श्रेणी में वापिस श्रेणी बन रही है, ठीक है। अगर इसको दूसरे तरीके से करते उन्नीस, चौंतीस, साठ, एक सौ आठ, फिर दो सौ और फिर आ जाएगा आपका खाली स्थान। तो यहां देखिए अगर मैं करूं उन्नीस दूनी कितना होता है, उन्नीस दूनी अड़तीस होता है। तो ये भाई अड़तीस के आसपास है तो इसको अगर मैं दुगुना करूँ और घटा दूँ क्या? चार, उन्नीस दूनी अड़तीस। फिर यहाँ देखो चौतीस दूनी कितना हो जाएगा? अड़सठ। चौतीस दूनी अड़सठ और माइनस क्या हो जाएगा? आठ। तो और बिल्कुल राइट जा रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। फिर देखो आगे साठ इंटू दो करेंगे तो 120 और 120 में से क्या घट जाएगा? 12 घट जाएगा तो 108 आ रहा है, सही है। फिर इंटू दो करेंगे 108 दूनी कितना हो जाएगा? 216 और 216 में से क्या घट जाएगा? 16। देखो यहाँ लगातार दो से गुणा हो रहा है, लेकिन ये चार, आठ, बारह, सोलह, यानी चार का पाड़ा घट रहा है, ठीक है। चार का पाड़ा घट रहा है तो इंटू दो करेंगे और माइनस करेंगे कितना? 20। इंटू दो करेंगे तो भाई 400 और 400 में से 20 जाएगा तो कितना हो जाएगा? 380 हो जाएगा। तो सिंपल सा है, ये हो गई आपकी मिश्रित श्रेणी, ठीक है। गुणा के साथ है घटाव, गुणा के साथ घटाव है। अगला सवाल लेते हैं। 9 से 28 हो रहा है, 28 से पैंसठ हो रहा है, पैंसठ से 126 हो रहा है और खालिस्तान। तो पहले तो अपन अंतर करते हैं, अंतर करते हैं तो यहाँ कितना बचेगा भाई? 19 बचेगा, यानी 19 जोड़ना पड़ेगा। फिर देखो 28 से पैंसठ हो रहा है, 28 से पैंसठ हो रहा है आपका बत्तीस पांच हो गया सैंतीस, यानी सैंतीस जुड़ रहा है, ठीक है। फिर पैंसठ से 126 हो रहा है तो ये आपके पैंसठ और पैंसठ 130 होता है, उससे चार कम है तो पैंसठ से चार कम कितना हो गया? इकसठ जुड़ गया। तो ऐसी कोई श्रेणी बनती है क्या? उन्नीस से तीस इकसठ, तो हो सकता है यहाँ कोई हो। तो यहाँ देखो अट्ठारह जुड़ रहा है, यहाँ कितना जुड़ रहा है? अट्ठारह। फिर यहाँ आपके जुड़ रहा है तेईस और एक चौबीस, तो ये ऐसी कोई श्रेणी नहीं है, है ना। तो फिर क्या देखते हैं, इसमें गुणा भाग वाला देखते हैं। देखो कोई गुणा भाग से हो जाए तो गुणा भाग के साथ जोड़ बाकी से हो जाए तो, तो गुणा भाग के साथ जोड़ बाकी से ले तो इंटू तीन करेंगे प्लस एक करेंगे, इंटू तीन करेंगे प्लस एक करेंगे, क्योंकि उन्नीस नौ तीन सत्ताईस और प्लस एक अट्ठाईस हो जाएगा। अब अट्ठाईस इंटू तीन करेंगे तो भाई ये तो बहुत होगा, फिर एक घटाएँगे तो पैंसठ तो नहीं आने वाला है। इंटू दो कर दे मान लो यहाँ तो छप्पन, फिर तो कुछ जोड़ना पड़ेगा छप्पन में, है ना, नौ जोड़ना पड़ेगा, तो ऐसी कोई श्रेणी नहीं है। तो हो सकता है किसी वर्ग घन की हो, तो वर्ग घन की हो तो देखो यहाँ नौ है, तो नौ तो किसी का वर्ग संख्या होती है, लेकिन अट्ठाईस पैंसठ और एक सौ छब्बीस नहीं होता है। तो हो सकती है घन संख्याएँ हो, तो घन संख्याएँ देखो आठ, आठ प्लस एक लिख सकता हूं मैं इसको, अट्ठाईस को क्या लिख सकता हूं? सत्ताईस प्लस एक, और पैंसठ को लिख सकता हूं चौसठ प्लस एक, और एक सौ छब्बीस को लिख सकता हूं एक सौ पच्चीस प्लस एक। तो आठ किसका घन होती है? दो का, और प्लस एक हो रहा है, दो का घन प्लस एक, तीन का घन प्लस एक, सत्ताईस तीन का घन होता है। फिर आपके चौसठ चार का घन होता है, चार का घन प्लस एक, फिर पाँच का घन प्लस एक। तो अगला आ जाएगा आपका दो सौ सोलह होता है, छह का घन प्लस एक करेंगे तो दो सौ सत्रह आ जाएगा आपके, दो सौ सत्रह तो छह का घन प्लस एक करेंगे। तो इस प्रकार घन और वर्ग संख्याओं का भी हो सकता है, मिश्रित रूप प्लस या माइनस हो सकता है तो आपको ये भी ध्यान रखना है। अगला सवाल लेते हैं, अगला सवाल देखो तीन, पंद्रह, पैंतीस, तिरसठ, निन्यानवे, तो वही पहले तो अपन जोड़ बाकी करते हैं। तो यहाँ देखो कितना जुड़ रहा है, बारह जुड़ रहा है, फिर यहाँ बीस जुड़ रहा है, ठीक है, बीस जोड़ेंगे। फिर यहाँ देखो पैंतीस से तिरसठ हो रहा है तो पच्चीस और आपका हो गया तीन, अट्ठाईस जुड़ रहा है, अट्ठाईस जुड़ रहा है। फिर यहाँ निन्यानवे हो रहा है तिरसठ से, तिरसठ से निन्यानवे होने के लिए कितना हो गया, ये हो जाएगा आपके सैंतीस में से एक कम यानी छत्तीस जुड़ेगा, ठीक है। अब देखो यहाँ श्रेणी जरूर बन रही है नीचे, यहाँ 12 से 20 होने के लिए प्लस आठ किया, 20 से 28 होने के लिए प्लस आठ किया और 28 से 36 होने के लिए प्लस आठ किया। तो अगला पद प्राप्त करने के लिए यहाँ पहले कौन सा संख्या जोड़ा जाए, तो 36 में आठ जोड़ देंगे, 36 में आठ जोड़ेंगे तो कितना जुड़ेगा, चौवालीस। चौवालीस जब निन्यानवे में जोड़ा जाए तो कितना हो जाएगा, एक सौ तैयलीस। तो आपका उत्तर आ जाएगा एक सौ तैयलीस, राइट है ना, ये रहा ऑप्शन। दूसरा तरीका इसमें लगाते हैं, देखो तीन, पंद्रह, पैंतीस, तिरसठ, निन्यानवे और खाली स्थान, गुणा भाग के साथ जोड़ बाकी लग सकती है क्या? गुण गुणा भाग के साथ जोड़ बाकी करें अगर अपन, तो यहाँ आप इंटू चार और प्लस तीन कर सकते हैं, कर सकते हैं इंटू तीन, इंटू चार प्लस तीन, या फिर इंटू इंटू हो जाएगा आपका पांच सीधा ही। तो इंटू पांच सीधा करेंगे तो यहाँ इंटू छह सीधा नहीं होने वाला है या इंटू सात सीधा नहीं होने वाला, इसलिए मैं यहाँ इंटू चार प्लस तीन ले रहा हूं, ठीक है। या फिर आप ऐसे भी ले सकते हो, इंटू छह माइनस तीन भी ले सकते हो, लेकिन पहले इंटू चार प्लस तीन से लेते हैं। फिर देखो यहाँ इंटू दो और प्लस पांच हो रहा है, तो यहाँ तो सही है भाई, चार से दो हो गया और ये तीन से पांच हो गया, यानी ये तो चार का आधा हो रहा है और ये विषम संख्याएं हो रही है। तो आगे फिर क्या होगा भाई, पैंतीस इंटू चार होना चाहिए और प्लस तीन होना चाहिए, है ना, यही श्रेणी चलनी चाहिए। या फिर इसका आधा होके तो आधा आधा तो एक होना चाहिए और फिर जुड़ना चाहिए आपके सात। तो ऐसे थोड़ी हो रहा है, नहीं हो रहा है, नहीं हो रहा है तो ये नियम फेल है भाई। तो फिर क्या लग सकता है, तो देखो ये जो संख्या है वो दो के वर्ग के आसपास है, चार के आसपास है, ये सोलह के आसपास है, ये छत्तीस के आसपास, ये चौसठ के आसपास और ये सौ के आसपास है। तो अगर मैं यहाँ से एक घटा दूं तो तीन बचेगा, यहाँ से एक घटा दूं तो पंद्रह आएगा ना।
तो देखो चार माइनस एक, सोलह माइनस एक, छत्तीस माइनस एक, चौसठ माइनस एक और सौ माइनस एक हो रहा है। तो इसका मतलब दो का स्क्वायर माइनस एक, चार का स्क्वायर माइनस एक, छह का स्क्वायर माइनस एक, आठ का स्क्वायर माइनस एक और दस का स्क्वायर माइनस एक हो रहा है, ठीक है। तो अगला क्या हो जाएगा? अगला हो जाएगा आपके एक सौ चौवालीस माइनस एक, यानी बारह का स्क्वायर माइनस एक हो जाएगा। तो एक सौ तैयलीस आएगा, एक सौ तैयलीस आ जाएगा। ये रहा देखो तरीके आपके, तरीके दो लग सकते हैं, लेकिन उत्तर आपका एक आना सही है, बस यही ध्यान रखना है। अगला सवाल लेते हैं। अगला सवाल आपका ये रहा, बासठ बासठ, छियासठ, चौरासी, खालिस्तान और दो सौ बत्तीस। यहाँ क्या हो रहा है भाई? यहाँ तो अगर अंतर करें तो जीरो जुड़ रहा है, फिर देखो यहाँ चार जुड़ रहा है, फिर यहाँ छियासठ से हो गया चौरासी, तो आपका छियासठ से चौरासी चौदह तो एक हो गया, अठारह जुड़ रहा है ना, अठारह जुड़ रहा है, फिर खालिस्तान, फिर पता नहीं क्या जुड़ रहा है। आगे देखो इसमें अगर मैं सीरीज में सीरीज बनाऊं तो यहाँ प्लस चार हो रहा है, यहाँ क्या हो रहा है भाई, यहाँ हो रहा है आपके प्लस चौदह, तो ऐसी तो कोई सीरीज है नहीं, ऐसी कोई सीरीज अब पता भी नहीं लग रही है। अगर एक बार और चलती तो हो सकता है पता लग जाती, लेकिन यहाँ नहीं पता लग रही है। तो जीरो चार अठारह ये कैसे हो रहा है, इंटू और विथ प्लस माइनस गुणा और उसके साथ जोड़ बाकी ले, भाग और जोड़ बाकी ले, तो वो भी तो यहाँ नहीं लग रहा है लगभग। देखो क्योंकि ये तो आसपास ही है, बासठ बासठ, फिर छियासठ हो गया, फिर चौरासी, लगभग ये। तो क्या नियम लग सकता है? तो वर्ग घन का अंतर हो सकता है। देखो यहाँ एक का घन माइनस एक का स्क्वायर करें तो जीरो बचेगा, तो वो यहाँ रख दिया जीरो। फिर दो का घन और दो का स्क्वायर घटाएंगे, दो का घन और दो का, दो के घन में से दो का वर्ग घटाएंगे तो यहाँ चार बचेगा। देखो आठ में से चार गए तो चार बचेगा। फिर तीन का घन और उसमें से तीन का स्क्वायर घटाएंगे तो सत्ताईस में से नौ जाएगा तो अठारह बचेगा। फिर सही है, चार का घन माइनस करेंगे अपन चार का स्क्वायर, यानी सोलह में से चौसठ गए तो कितना बच गया भाई, अड़तालीस। तो अड़तालीस यहां जोड़ेंगे, अड़तालीस जोड़ेंगे जब चौरासी में तो आपके अड़तालीस जोड़ दिया अपन ने तो कितना बनेगा, एक सौ चौवालीस बनेगा, एक सौ चौवालीस नहीं सॉरी ये आपका बी ऑप्शन था एक सौ चौवालीस। एक सौ चौवालीस कैसे बनेगा भाई? इधर तो बच गया आपके सोलह, तो फिर उधर जुड़ेगा आपके कितना? बत्तीस, तो एक सौ बत्तीस बनेगा, मैंने गलत बोला। फिर यहाँ देखो अड़तालीस के बाद क्या जुड़ेगा, तो अड़तालीस के बाद वापिस चेक भी तो करना है ना, तो यहाँ पांच का घन माइनस पांच का स्क्वायर करेंगे तो पांच का घन होता है एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस में से पच्चीस घटा देंगे तो बचेगा आपका सौ, तो सौ जोड़ देंगे एक सौ बत्तीस में, यहाँ एक सौ बत्तीस आया था ना, मैंने गलत बोला, एक सौ चौवालीस, एक सौ बत्तीस में से घटाना जोड़ना है एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस जोड़ेंगे तो कितना आएगा दो सौ बत्तीस, तो राइट हो रहा है, तो ये आपका उत्तर हो जाएगा ए ऑप्शन। अगला सवाल लेते हैं भाई, अगला सवाल है सात नंबर सवाल, छियासठ सौ तीस, बाईस सौ बारह, पांच सौ पचास, एक सौ चौदह, चौदह और खालिस्तान। एकदम से श्रेणी घट रही है, एकदम से घट रही है मतलब भाग लग सकता है, भाग के साथ जोड़ बाकी हो सकती है। तो मिश्रित श्रेणी क्योंकि अब अपने टॉपिक लगा रखा है तो भाग के साथ जोड़ बाकी तो कन्फर्म ही होगी। तो यहाँ देखते हैं, देखो यहाँ से यहाँ और यहाँ से यहाँ क्या नियम लग रहा है, नियम देखने की कोशिश करेंगे तो देखो आप संख्याओं पे ध्यान रखा करो, यहाँ छह छह तीन जीरो हो रहा है, तो छह से देखो छह से तो क्या हो रहा है दो हो रहा है, और छह से दो हो रहा है, और तीन से क्या हो रहा है एक, इसका मतलब तीन का भाग लग रहा होगा। किसका भाग लग रहा है? छह से दो का प्राप्त होता है, जब तीन का भाग लगता है तभी प्राप्त होता है, तो तीन का भाग लग रहा है भाई, तीन का भाग लग रहा है। अगर मैं इसमें तीन का भाग दूं छियासठ तीस में तो दो बार जाएगा, फिर दो बार जाएगा, ठीक है, क्या जाएगा दो बार जाएगा यहाँ, और यहाँ भी कितना जाएगा दो बार, फिर एक बार जाएगा और जीरो, यानी बाईस सौ दस आ जाएगा। बाईस सौ दस में अगर मैं दो जोड़ दूं तो कितना हो जाएगा बाईस सौ बारह हो जाएगा। तो इसका मतलब यहाँ भाग तीन प्लस दो हो रहा है, फिर आगे भी भाग तीन प्लस दो हो सकता है, तो अगर मैं तीन का भाग दूंगा तो यहाँ सात बार जाएगा इक्कीस में, और यहाँ फिर इक्कीस में, क्योंकि एक बचेगा, एक इधर से बचेंगे तो ग्यारह, ग्यारह में भाग जाएगा कितनी बार तीन बार, तीन का, फिर यहाँ से दो बच जाएगा, बाईस में जाएगा नहीं, तो जा रहा ही नहीं है तीन का। तो अगला देखते हैं, देखिए चार का भाग जाता है क्या, तो चार का भाग देंगे अगर यहाँ चार का भाग देते हैं तो देखो बीस में जाएगा आपके पांच बार, फिर दो बचेगा, एक उतारेंगे इक्कीस में, फिर पांच बार, फिर एक बारह में कितनी बार गया तीन बार, तो पांच सौ तिरपन बार भाग जा रहा है, तो इसके आसपास आ रहा है और घट जाएगा यहाँ कितना तीन, तो पांच सौ पचास हो रहा है। तो इसका मतलब तीन का भाग फिर प्लस दो, फिर चार का भाग माइनस तीन, राइट है एकदम, ये श्रेणी बढ़ रही है, प्लस माइनस का चिन्ह एकांतर क्रम में आ रहा है। आगे देखो यहाँ 550 से आपको एक सौ चौदह लाना है, 550 से एक सौ चौदह लाने के लिए भाई अगर मैं भाग दूं यहाँ एक एक बढ़ रहा है ना, तीन से चार हो रहा है, तो पांच का भाग दूंगा तो कितना आएगा एक सौ दस आएगा। एक सौ दस में क्या करें चार जोड़ दें तो एक सौ चौदह हो जाएगा। तो देखो एक बार जुड़ रहा है, एक बार घट रहा है, एक बार जुड़ रहा है और एक एक संख्या बढ़ रही है।
फिर यहाँ भाग देंगे किसका? छह का, और माइनस करेंगे क्या? पाँच। तो छह का भाग जब यहाँ दोगे तो आप एक बार जाएगा और नौ बार जाएगा, यानी उन्नीस बार जाएगा। उन्नीस में छह का भाग एक सौ चौदह में छह का भाग उन्नीस बार गया और क्या घटा दिया? पाँच तो यह आ जाएगा चौदह। फिर क्या करेंगे? भाग देंगे सात का और जोड़ देंगे कितना? जोड़ देंगे आप सात का भाग देकर छह जोड़ देंगे। छह जोड़ देंगे तो भाई सात का भाग दिया दो बार, दो प्लस छह कितना हो जाएगा उत्तर आपका? आठ हो जाएगा। तो ये रहा बी ऑप्शन आपका, आठ उत्तर हो गया। इस प्रकार होती है ये आपकी मिश्रित श्रेणी। इसके इतने उदाहरण काफ़ी है। बाकी अपन अगला लेते हैं टॉपिक इसी से रिलेटेड। तो अगली श्रेणी आपकी है जो, वो है एकांतर श्रेणी। अगली है एकांतर श्रेणी। अब देखो एकांतर श्रेणी में क्या होता है कि एक छोड़, एक पद छोड़ के एक दिया होता है ना, और उसमें अलग नियम लगता है। तो नियम देखो यहाँ अगर मैं करूँगा, यहाँ प्लस माइनस का नियम लगाऊँगा, मान लो पहले देखते ही यही दिमाग में आती है कि भाई जोड़ करो घटाव करो, है ना, एक दूसरे पद में, तो यहाँ माइनस एक हो रहा है, फिर देखो यहाँ एकदम से बढ़ रही है, फिर घट रहा है, फिर एकदम से, तो ये गलत है, ऐसा नहीं होगा। तो फिर कैसे होगा, तो यहाँ एकांतर देखिए, यहाँ और यहाँ एकांतर देखेंगे तो देखो इंटू तीन हो रहा है, चार से बारह हो रहा है, फिर इंटू तीन हो रहा है, बारह से छत्तीस, और छत्तीस से तीन हो रहा है एक सौ आठ। तो यहाँ तीन से नौ हो रहा है, तो इंटू तीन हो रहा है यहाँ भी, और इंटू तीन नौ तीन सत्ताईस, और यह सत्ताईस तीन कितना हो जाएगा, इक्यासी हो जाएगा। तो यहाँ आपका उत्तर आ जाएगा इक्यासी। ठीक है, ये एकांतर श्रेणी होती है। गुणा भाग भी लग सकता है, प्लस भी हो सकता है, माइनस भी हो सकता है, या मिश्रित वाली जो है वो भी इसमें नियम लग सकता है विपरीत एकांतर क्रम में। अगला सवाल लेते हैं। अगला सवाल आपका ये रहा, तीन से चार हो रहा है, छह हो रहा है, छह हो रहा है, फिर बारह आठ चौबीस। तो भाई एकांतर में अगर यहाँ से यहाँ ले और यहाँ से यहाँ, तो यहाँ देखो इंटू दो हुआ, फिर इंटू दो हुआ, फिर इंटू दो हुआ, तो इससे तो अगला पद आएगा नहीं। यहाँ क्या हो रहा है देखो, यहाँ हो रहा है आपका दो जुड़ रहा है भाई, क्या हो रहा है, दो जुड़ रहा है, प्लस सम संख्याएँ चल रही है, दो जुड़ रहा है, फिर दो जुड़ जाएगा, तो यहाँ कितना आ जाएगा, आठ दो दस, आपका उत्तर हो जाएगा दस। ऊपर नीचे अलग अलग नियम लग सकता है, यहाँ प्लस दो हो रहा है, वहां गुणा दो हो रहा है। अगला देखिए, अगला सवाल आपका ये रहा, एक एक चार आठ नौ सत्ताईस सोलह। अब भाई यहाँ तो देखो दिख रहा है चार आठ नौ सत्ताईस सोलह, ये तो वर्ग संख्याएं घन संख्याएं हैं, तो ये है एक का स्क्वायर, ये है एक का घन, दो का स्क्वायर, दो का घन, तीन का स्क्वायर, तीन का घन, चार का स्क्वायर, चार का घन, तो कितना हो जाएगा यहाँ, चौसठ हो जाएगा। ठीक है, तो एकांतर क्रम में वर्ग संख्याएं और घन संख्याएं चल रही है, ये तो है वर्ग संख्याएं और ये बाकी जो बच गई ये है घन संख्याएं। ठीक है, ये घन संख्याएँ हो जाएगी। ये रही आपकी घन संख्या। एकांतर क्रम में वर्ग संख्याएँ और घन संख्याएँ चल रही है। अगला सवाल लेते हैं। अगला सवाल में देखो, छह, सात, सत्रह सत्रह, उनचालीस, सैतालीस और खालिस्तान है। तो एकांतर में ही देखते हैं, देखो इसको इंटू तीन किया माइनस एक हो जाएगा। इंटू तीन माइनस एक हो जाएगा ना? इंटू तीन माइनस एक। फिर यहाँ भी इंटू तीन माइनस एक लगना चाहिए या माइनस दो लगना चाहिए या जो भी है। तो यहाँ इंटू तीन करेंगे तो सत्रह इक्यावन तो इक्यावन के तो आसपास ही नहीं है भाई। तो दूसरा नियम लगाओ, यहाँ कोई दूसरा लगा लो। यहाँ अगर मैं इंटू दो करूँ, इंटू दो और प्लस पाँच करूँगा तो सत्रह आ जाएगा। इंटू दो प्लस पाँच सत्रह हो रहा है और इंटू दो करूँगा चौंतीस, सत्रह दूनी चौंतीस प्लस पाँच उनचालीस हो रहा है तो यहाँ इंटू दो प्लस पाँच लग जाएगा भाई। फिर तो उनचालीस इंटू दो करेंगे आप तो आपका मान होगा अठहत्तर। उनचालीस इंटू दो करेंगे तो होगा अठहत्तर और अठहत्तर प्लस पाँच करेंगे तो कितना आ जाएगा? तिरासी, जो ये रहा ऑप्शन। बीच में एक श्रेणी और है, यहाँ देखो, ये रही। तो इस श्रेणी को भी देख लेते हैं, सात से सत्रह हो रहा है, सत्रह से कितना हो रहा है? सैतालीस हो रहा है। तो सात से सत्रह कैसे हो सकता है भाई? इंटू दो प्लस तीन हो सकता है। इंटू दो प्लस तीन हो रहा है देखो। फिर यहाँ इंटू दो करेंगे सत्तर दूनी चौंतीस प्लस तीन से काम नहीं चलेगा, वहाँ सैतालीस हो रहा है तो इसका मतलब ये गलत है। तो दूसरा लेंगे इंटू तीन करो, इंटू सात इक्कीस माइनस चार हो रहा है तो सत्रह आ जाएगा। फिर इंटू तीन माइनस चार करेंगे तो सत्रह इक्यावन इक्यावन माइनस चार करेंगे तो आ जाएगा आपका सैतालीस। तो इसमें इंटू तीन माइनस चार का नियम लग रहा है। इस प्रकार अगला सवाल लेते हैं। अगला सवाल आपका है चार, पांच, पंद्रह, तीस, अड़तालीस, एक सौ पचपन। तो यहाँ कौन सा नियम लग रहा है भाई? तो एकांतर में देखते हैं, देखो एकांतर में यहाँ यहाँ, फिर यहाँ। तो यहाँ देखेंगे तो देखो इंटू इंटू चार माइनस एक भी हो रहा है, इंटू चार माइनस एक हो रहा है, इंटू चार माइनस एक करते हैं भाई। फिर यहाँ इंटू चार करेंगे अगर तो साठ हो जाएगा, साठ, और ये तो साठ के आसपास ही नहीं है भाई, बहुत घटेगा, तो एक दो घटाने से कोई प्रभाव पड़ेगा नहीं, और इतना एकदम से घटता या जुड़ता नहीं है। तो भाई तीन करो, इंटू तीन करोगे तो पैंतालीस और प्लस क्या हो गया, तीन हो गया, ठीक है, सही हो रहा है। तो इसका मतलब यहाँ भी यही लगा सकते हो आप, चार तरी बारह होता है ना, और प्लस तीन करेंगे तो बारह प्लस तीन पंद्रह हो जाएगा, राइट है। इंटू तीन प्लस तीन हो रहा है, इंटू तीन प्लस तीन, तो अड़तालीस इंटू तीन करेंगे तो एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस प्लस तीन करेंगे तो एक सौ सैतालीस आपका उत्तर आ जाएगा। देखो ऑप्शन में है क्या, तो ये रहा एक ऑप्शन में, ठीक है, राइट है। बीच में एक श्रेणी और बन रही है एकांतर, इसको भी देख लेते हैं। देखो यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ पांच संग तीस हो रहा है डायरेक्ट, लेकिन जब आप तीस को छह से गुणा करोगे तो एक सौ अस्सी आएगा, तो ये नहीं होगा, है ना।
तो छह से या सात से गुणा करेंगे तो नहीं होगा। तो भाई आप क्या करोगे, यहाँ इंटू पाँच प्लस पाँच करो देखिए, क्योंकि यहाँ से पता लग रहा है देखो तीस से एक सौ पचपन हो रहा है तो तीस इंटू पाँच करेंगे तो डेढ़ सौ होगा और प्लस पाँच करेंगे तो एक सौ पचपन होगा, इसलिए यहाँ इंटू पाँच प्लस पाँच किया तो पचम पच्चीस और प्लस पाँच तीस हो गया और इंटू पाँच किया तो डेढ़ सौ प्लस पाँच एक सौ पचपन हो गया। तो इस प्रकार ये श्रेणी बन रही है। तो ये हो गई आपकी एकांतर श्रेणी और मिश्रित श्रेणी आज के वीडियो में अपन ने पढ़ी। आगे कुछ क्वेश्चनों के साथ फिर मैं आपसे मिलूंगा, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।